Welcome back. और इतने सारे फोन और भी आने वाले हैं, बट आप में से बहुत सारे यूजर्स का कंफ्यूजन होता है कि फोन एक्चुअली लिया कौन सा जाए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पंद्रह हजार से लेके चालीस हजार में बेस्ट बेस्ट फोन बताने वाला हूँ जो मैंने ऑलरेडी टेस्ट किए हैं। आपको पता है मैं गेमिंग वीडियोस बनाता हूँ, मैं परफॉर्मेंस ओरिएंटेड वीडियोस बनाता हूँ, बैटरी टेस्ट करता हूँ, दो फोनों का comparison, speed test, camera test, बहुत कुछ करता हूँ। तो मैं ईजिली आपको बता सकता हूँ कि इन फोनों में से आपके लिए कौन सा फोन बेस्ट हो सकता है। और मैक्स फोन मैं खुद बाय करके ही टेस्ट करता हूं, तो इससे और भरोसा बढ़ जाता है। तो सबसे पहला बजट आता है पंद्रह हजार से लेके बीस हजार में, और इसमें ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है। तो सबसे पहला एक बैलेंस फोन मैं बता रहा हूँ जिसके अंदर डिस्प्ले एमोलेड है, मतलब कंटेंट वॉचिंग भी सही देखने मिल जाएगी, परफॉर्मेंस भी बहुत सही है क्योंकि डायमेंसिटी 8050 देखने मिल जाता है, गेमिंग परफॉर्मेंस भी बहुत सही देखने मिलता है और कैमरा भी इसके अच्छे है। यह है Tecno camon 20 Pro। अब यार टेक्नो के ऊपर आपका भरोसा है तभी इस फोन की तरफ जा सकते हो, बट जितना मैंने टेस्ट किया डिस्प्ले भी अच्छा है, गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी है, उसके साथ कैमरा भी ठीक ठाक देखने मिलता है और लेदर बैक के साथ आता है, मतलब डिजाइन भी मस्त देखने मिलती है। एक ही निगेटिव पॉइंट देखने मिल गया था मुझे, वो है कि जो बैटरी परफॉर्मेंस है ना, ये थोड़ी सी आपको ओवरेज से देखने मिलती है। पाँच से छह घंटे के बीच में इसका बैटरी ड्रॉप होता है। आपको एटीन थाउजेंड के अंदर ये फोन देखने मिलता है और आप पुराने फोन के साथ एक्सचेंज करते हो तो और भी ज्यादा प्राइस ड्रॉप होता है। तो इस प्राइस रेंज में भाई इससे बढ़िया फोन नहीं है। और इनका ही, इनके ही ब्रांड का मतलब टेक्नो का है gt 10 pro एक नया फोन आ चुका है जो सिमिलर है, सिमिलर मतलब 90% सेम ही देखने को मिलता है, Tecno camon 20 Pro जैसा ही है, बस उसमें डिजाइन कुछ अलग है। तो इन दोनों में से कोई भी एक फोन आप चूज कर सकते हो। और इस बजट में और एक तगड़ा फोन देखने को मिलता है, वो है only for gamers Redmi K fifty I. Dimensity eight thousand one hundred का पावरफुल प्रोसेसर इसके अंदर देखने को मिलता है। और आप बीजीएमआई खेलते हो, smooth plus extreme, even H D R plus extreme में भी ये सिक्सटी एफ पी एस कांस्टेंट देता है। आप शनॉक बूट कैम्प में जाते हो कोई दिक्कत नहीं, इतनी तगड़ी गेमिंग कर सकता है अठारह हजार में, इससे बेटर कोई गेमिंग नहीं कर सकता। ओनली फॉर गेमर्स इस फोन की तरफ जा सकते हो। अदरवाइज एलसीडी डिस्प्ले देखने मिलता है, डिजाइन इतनी कुछ खास नहीं है और कैमरा भी और देखने मिलते हैं। तो ये फोन बस गेमिंग को टारगेट करता है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए और गेमर्स इस फोन की तरफ डेफिनेटली जा सकते हो। अब गाइस बजट आप थोड़ा सा बढ़ाते हो और ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के बीच में जाते हो तो यहाँ पे दो तगड़े फोन देखने मिलते हैं, एक है Lava Agni 2 और दूसरा है Realme 11 Pro। अब दोनों के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, दोनों के अंदर आपको कर्व्ड पैनल देखने को मिलता है और दोनों के अंदर आपको डायमेंसिटी 7050 देखने को मिलता है। तो कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होता है, तो लिया कौन सा जाए। तो आप लावा की तरफ तभी जा सकते हो, आपको एक क्लीन एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस चाहिए विदाउट एड्स, उसके साथ आपको गेमिंग की परफॉर्मेंस भी अच्छी चाहिए और उसके साथ आपको एक टक टक वाली वाइब्रेशन मोटर चाहिए अपने फोन के अंदर, तब भी लावा की तरफ चले जाना। इवन लावा के अंदर जो सॉफ्टवेयर है उसमें आपको छोटे मोटे बग्स देखने को मिल जाते हैं, बट कंपनी फिक्स कर रही है क्योंकि फटाफट अपडेट भी पुश आउट हो रहे हैं। उसके बाद Realme 11 Pro के अंदर आपको बेटर डिजाइन देखने को मिल जाएगी, लावा से बेटर कैमरास भी देखने को मिल जाएंगे, बट सॉफ्टवेयर के अंदर Realme के थोड़े से एड्स आते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और बैटरी लाइफ Realme की थोड़ी सी बड़ी देखने को मिलती है और सॉफ्टवेयर के अंदर आपको बहुत सारे फीचर चाहिए तब भी Realme की तरफ जा सकते हो। और Realme की जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ना, जैसे कि बीजीएमआई में ट्राई किया था तो वो थोड़ी सी कमजोर देखने मिलते हैं as compare to Lava, but definitely इन दोनों में से मुझे एक बाय करना है तो मैं लावा के साथ चला जाऊंगा, क्योंकि मुझे क्लीन एंड्रॉइड ज़्यादा पसंद है और मैं ज़्यादा गेम करता हूँ, तो रियलमी से बेटर लावा में गेमिंग देखने मिलती है। उसके बाद आप अपना थोड़ा सा बजट बढ़ा लेते हो और 25,000 के अराउंड जाते हो तो यहाँ पे तो बहुत सारे फ़ोन देखने मिलते हैं। बट सबसे पहला मैं फ़ोन रिकमेंडेड करूंगा बैलेंस यूजर्स के लिए, मतलब अपने फ़ोन के अंदर सब कुछ चीज़ें बैलेंस चाहिए। Nothing phone one AMOLED display देखने मिलता है, उसके साथ ग्लिफ इंटरफेस और एक ट्रांसपेरेंट डिजाइन मस्त देखने मिलती है। आईफोन 12 जैसा लुक आता है फोन को पकड़ने के बाद। उसके साथ इसके अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग देखने मिलती है, उसके साथ नथिंग वॉइस देखने मिलती है जो क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड है, कोई ऐड वगैरह नहीं आती, क्लीन फील होता है। उसके साथ आपको चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी देखने मिलती है, एक दिन अच्छे से निकाल देती है। उसके साथ इस फोन के कैमराज भी आपको मस्त देखने को मिल जाते हैं, तो डेफिनेटली इस फोन की तरफ जा सकते हो। बट गेमिंग परफॉर्मेंस आपको इतनी कुछ खास देखने को नहीं मिलती, फोर्टी टू सिक्सटी एफपीएस के बीच में इसके एफपीएस रहते हैं बीजीएमआई के अंदर, ये चीज पता होनी चाहिए। बट डेफिनेटली आप एक बैलेंस यूजर हो, सब कुछ अपने फोन के अंदर चाहिए तो नथिंग के साथ चले जा सकते हो। और ग्लिफ इंटरफेस, चमकती हुई लाइट, वो भी इंटरेस्टिंग लगती है। और गाइस इस 25,000 के बजट में और दो तगड़े फोन देखने को मिल जाते हैं, एक है iQOO Neo 6 और दूसरा है Realme gt 2। तो लिया कौन सा जाए, देखो दोनों भी गेमिंग को टारगेट कर लेते हैं, बट यहाँ पे iQOO Neo 6 की मुझे जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो Realme gt 2 से बेटर देखने मिली, क्योंकि Realme gt 2 यहाँ पे थ्रोटल होता है कुछ टाइम के बाद, हीटिंग के इश्यूज है। बाकी यार iQOO Neo 6 में एक ड्रॉबैक देखने मिलता है, वो है कि चार ही फाइव जी के बैंड्स देखने मिलते हैं, जबकि Realme gt 2 में आपको ज़्यादा फाइव जी के बैंड्स देखने मिलते हैं। दोनों के अंदर AMOLED display देखने को मिल जाता है, बट डिजाइन की बात करें तो Realme gt 2 की डिजाइन बेटर देखने मिलती है और कैमरा ऑप्टिमाइजेशन कहीं ना कहीं मुझे iQOO Neo 6 की बेटर लगी थी, बट यहाँ पे इतना भी ज़्यादा कैमरास के अंदर डिफरेंस नहीं है। और बैटरी लाइफ की बात करें तो ऑलमोस्ट दोनों के अंदर एक दिन की ही बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है, बट Realme gt 2 में आपको स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट देखने को मिलता है, कहीं ना कहीं स्नैपड्रैगन 870 जो iQOO Neo 6 में देखने को मिलता है उससे पावरफुल है, बट फास्ट थ्रोटल भी करता है। तो आपको फाइव जी बैंड्स के अंदर कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो तो डेफिनेटली iQOO Neo 6 की तरफ जा सकते हो, बट आपको ज़्यादा फाइव जी के बैंड चाहिए और आप एक मॉडरेट गेमर हो तभी आप Realme gt 2 की तरफ जा सकते हो। अब इस 25,000 के अंदर में और एक फोन देखने को मिलता है, वो है OnePlus Nord CE 3। अब इस फोन को मैंने ऑर्डर कर लिया है, पहले आने दो, उसके बाद टेस्ट करेंगे और उसके बाद ही बताऊंगा कि इसको लेना है कि नहीं लेना है। बट गड़बड़ मत करना, गड़बड़ मत करना, ठीक है। सब कुछ वीडियोस देखने के बाद ही डिसाइड कर लेना, आप भी मत लेना इस फोन को, टेस्ट होने दो, उसके बाद मैं डेफिनेटली बताऊंगा। अब गाइस और थोड़ा आपका बजट बढ़ता है, और थोड़ा 25 से लेके 30,000 के बीच में भाई साहब बहुत सारे फोन हैं, बहुत सारे। सबसे पहले इस प्राइस रेंज में आपको कर्व डिस्प्ले वाले फोन चाहिए और उसके साथ कैमरा भी बेटर होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने दो फोन रखे हैं जिसमें एक बैलेंस देखने मिलता है और एक कैमरा को टारगेट करता है, वो है यहाँ पे Moto Edge 40 versus Vivo V27। दोनों के अंदर AMOLED display है, दोनों के अंदर आपको कर्व्ड पैनल देखने को मिलता है और दोनों भी लाइट वेट और स्लिम फोन है। बट लिया कौन सा जाए, देखो मोटो को आप देखते हो ना, मोटो में वायरलेस चार्जिंग देखने को मिलती है एक्स्ट्रा, उसके साथ I P sixty eight की रेटिंग देखने को मिलती है, उसके साथ गेमिंग परफॉर्मेंस मोटोरोला की अच्छी है क्योंकि इसके अंदर आपको डेमेंसिटी का एट ज़ीरो टू ज़ीरो देखने मिलता है, जो वीवो के वी ट्वेंटी सेवन में जो डेमेंसिटी सेवन थाउज़ेंड टू हंड्रेड देखने मिलता है उससे बहुत ज्यादा पावरफुल है। बट मोटोरोला में क्या दिक्कत है पता है, बैटरी लाइफ चार हजार चार सौ एमएच की बैटरी देखने मिलती है, लगभग साढ़े चार से लेकर साढ़े पांच घंटे के अंदर ही फोन खत्म होता है। और मोटोरोला के अंदर आपको ज्यादा फाइव जी के बैंड्स भी देखने मिलते हैं। बट यहाँ पे वीवो की बात करें तो सबसे पहले मोटोरोला के साथ कंपेयर करते हो तो वीवो के अंदर आपको बेटर कैमरास देखने मिलते हैं, उसके साथ वीवो की डिजाइन भी अच्छी है। बट वीवो के अंदर आपको ओनली छह ही फाइव जी के बैंड्स देखने मिलते हैं। तो ऐसी कुछ चीजें हैं। और वीवो के अंदर आपको बेटर बैटरी लाइफ मोटो के कंपैरिजन में देखने मिलती है, चार हजार छह सौ एमएच है, बट लगभग छह से लेकर सात घंटे के बीच में वीवो बैटरी लाइफ देता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे better battery life Vivo V twenty seven के अंदर देखने मिल जाएंगी। जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ये वीवो वी ट्वेंटी सेवन की इतनी कुछ खास नहीं है। तो आपको गाइस एक बैलेंस फोन चाहिए जो जिस फोन के अंदर सब कुछ होना मांगता है तो मोटो की तरफ चले जाना। बट मोटो का कैमरा इतना कुछ खास नहीं है, ये चीज पता होनी चाहिए। और आपको गाइस एक कैमरा फोन चाहिए, उसके साथ डिस्प्ले भी अच्छा मांगता है, आप ज्यादा गेमिंग नहीं करते और उसके साथ उसके साथ बैटरी लाइफ भी अच्छी होनी चाहिए, तो डेफिनेटली वीवो वी ट्वेंटी सेवन की तरफ चले जाना। अब गाइस आप 25 से लेकर 30,000 के बीच में एक best gaming phone ढूंढ रहे हो तो यहाँ पे भी तगड़ी टक्कर देखने मिलती है और दो पावरफुल फोन देखने मिलते हैं। एक है पोको एफ फाइव और एक है iQOO Neo 7। अभी पोको एफ फाइव के अंदर आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन टू देखने मिलता है, तो डेमेंसिटी एट थाउजेंड टू हंड्रेड आपको iQOO Neo 7 के अंदर देखने मिलता है। तो यहाँ पे पोको ज्यादा पावरफुल है, स्नैपड्रैगन सेवन जेन टू बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। इवन दोनों के अंदर आप गेमिंग करते हो तो गेमिंग आपको कांस्टेंट सिक्सटी एफ पी एस दोनों के अंदर देखने मिल जाएंगी। बट यहाँ पे पोको की बात करें, बेजललेस डिस्प्ले के साथ आता है और पोको की डिजाइन अच्छी देखने को मिल जाती है। बट यहाँ पे आईकू की बात करें तो आईकू में डिजाइन इतनी कुछ खास नहीं है, बट आईकू के कैमरास कहीं ना कहीं पोको से बेटर देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे पोको कैमरा में थोड़ा सा मार खाता है। और यहाँ पे ब्रांड ट्रस्ट की बात करें, पोको में जो मदरबोर्ड डेट के इश्यूज आ रहे थे उनके पुराने फोन में, उसके वजह से बहुत ही ज्यादा ट्रस्ट इशू है। बट आपका ट्रस्ट हो तब भी पोको के साथ चले जाना, वरना आपको कैमरा अच्छे चाहिए, बस अल्ट्रा वाइड नहीं मिलेगा, गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी चाहिए और, और डिजाइन इतना ज्यादा कुछ आप देखते नहीं हो तो डेफिनेटली iQOO Neo 7 की तरफ आप जा सकते हो। अभी आपका बजट और थोड़ा सा बढ़ता है और आप जाते हो थर्टी से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड के बीच में, तो यहाँ पे भी दो तगड़े फोन देखने मिलते हैं। बट इजीली मेरा रिकमेंडेशन रहेगा, बता देता हूँ, iQOO Neo 7 pro versus OnePlus Nord 3। इनका कंपैरिजन का वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, चैनल पे जरूर चेकआउट कर लेना। और यहाँ पे विनर था iQOO Neo 7 Pro।
Snapdragon 8 plus Gen 1।
आपको iQOO Neo 7 Pro के अंदर देखने मिलता है, तो डेमेंसिटी 9000 आपको Nord 3 के अंदर देखने मिलता है। यहाँ पे gaming performance definitely iQOO Neo 7 Pro की बेटर देखने मिलती है और अभी भी Nord 3 को ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। उसके साथ मैंने बैटरी लाइफ भी देखी तो यहाँ पे iQOO Neo 7 Pro की बैटरी लाइफ बहुत ही अच्छी देखने मिलती है। इवन दोनों के अंदर पांच हजार एमएच की बैटरी है, बट यहाँ पे ना OnePlus Nord 3 बैटरी बहुत ही फास्ट ड्रेन करता है। बाकी फाइव जी के बैट्स तो आपको दोनों के अंदर ठीक ठाक देखने मिलती है। और कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे iQOO Neo 7 Pro के अंदर आपको कैमरा ओवरऑल बहुत ही बेटर देखने मिलते हैं as compare to Nord 3।
तो यहाँ पे यार टकाटक विनर है iQOO Neo 7 Pro। तो इस बजट में जा रहे हो तो iQOO Neo 7 Pro की तरफ आप डेफिनेटली देख सकते हो। उसके बाद आपका बजट और थोड़ा बढ़ता है और आप जाते हो 35 से लेके 40,000 के बीच में। तो यहाँ पे एक ही तगड़ा किंग फोन देखने को मिलता है, वो है OnePlus 11R। Gaming performance भी सुधर चुकी है, आफ्टर अपडेट्स अच्छी हो चुकी है। उसके साथ कर्व्ड डिस्प्ले देखने को मिलता है विद एमोलेड पैनल, उसके साथ स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 देखने को मिलता है और कैमरास भी बहुत ही अच्छे इस फोन के। बैटरी लाइफ भी आपको बहुत मस्त देखने मिलती है विथ फास्ट चार्जिंग। ओवरऑल जो पैकेज है ना इस प्राइस रेंज में ये मस्त देखने मिलता है। तो डेफिनेटली आप OnePlus 11R की तरफ जा सकते हो। ऐसे मेरे सजेशन थे लगभग 15,000 से लेके 40,000 और आई होप सो आपका कंफ्यूजन क्लियर हुआ होगा। फिर भी मेरे से कोई फोन मिस हुआ होगा तो नीचे आप जरूर कमेंट कर सकते हो और बाकी कंपेरिजन वीडियोस आप अपने चैनल के ऊपर भी देख सकते हो। बाकी आप कमेंट कर सकते हो कि आपके पास अभी कौन सा फोन है और ये वीडियो देखने के बाद आप कौन सा फोन लेने की सोच रहे हो। बाकी आपका कोई भी सजेशन फीडबैक हो नीचे जरूर कमेंट कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।